वेल्कम टु न्यू लेसन इस लेसन में हम बात करेंगी कैसे आप Google Ads अकाउंट क्रिएट कर सकते हो ठीक है जी कल के लेसन में हमने Google Ads का इंट्रोडक्शन दिया था मैंने आपको आपने समझा था कि गूगल एड्स कितने टाइप्स की होती है आज के लेसन में हम सीखेंगे कि कैसे आप Google Ads अकाउंट क्रिएट कर सकते हो ठीक है बहुत ही सिंपल प्रॉसेस है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिंपल आपको गूगल पर जाना है और आपको सिंपल टाइप करना है ads.google.com आपको गूगल पर जाना है और जाके आपको सिंपल टाइप करना है ads.google.com ठीक है या फिर आप एक और काम कर सकते हो वो काम क्या है आप सिंपल सर्च कर दो Google Ads ठीक है सिंपल सर्च कर दो Google Ads और यह देखे हो आप या तो पहला यह result आ रहा है जो वाला result जो है इसे क्लिक करो यह पेच खुल जाएगा ठीक है दोनों आप्शन है या तो पहला option चूज करो आप सीधे लिख दो ads.google.com या दूसरा वाला option आप Google Ads सर्च करो और लिंक पे क्लिक करो देन यहाँ पे एक option आ रहा हुआ को sign in तो आप सिंपल क्लिक कर दो sign in देन आप अपने account से login करो तो यहाँ पे मैं इस account से login कर लेता हूँ आपके पास Gmail ID होनी चाहिए अगर आप Google Ads account बनाना चाहते हो और आप मैंसे जातर लोगों के पास Google ID होगी यहाँ पर मैंने login किया और यह मैं कर देता हूँ इसको done बहुत सिंपल देख सकते हो आप सिंपल मैंने बनाया और मैंने login कर लिया कोई इसके अंदर ज्यादा दिक्कत है नहीं ठीक है बहुत ज्यादा असान है कोई ज्यादा इसमें आपको प्रॉब्लम होगी नहीं एक मैं काम और करता हूँ मैं एक और ID से आपको login करके दिखा देता हूँ ठीक है ताकि आपको ज्यादा clear हो जाए सो यहां से करते हैं sign out और मैं एक नई ID बनाता हूँ और उस नई ID से भी हम login करके देख लेते हैं तो मैं एक दम एक नई Gmail ID बनाता हूँ पहले एक काम करते हैं एक दम नई Gmail ID बनाते हैं और उसे भी login करके देख लेते हैं यहां से मैं कर देता हूँ यूज एन अदर अकाउंट सॉरी हां से कर देते हैं create account for myself और मैं यहां पर लिख देता हूँ दीपक लास्ट नेम सिंग देन मैं यूजर लिख देता हूँ यह FB ads था न तो यह Google ads है तो लिख देता हूँ Google ads by दीपक एड़ेट जीमेल.com मिल जाएगा पक्का पासवर्ड लिख देते हैं और नेक्स्ट कर देता हूँ ओके इसंट अलाउट ओके गोगल कह रहा है यह अलाउट नहीं है तो यह काम कर देते हैं G ads कर देते हैं अब करते हैं next ओके और इसको हम लिख देते हैं April 30 और यह भर देते हैं and then करते है next ठीक है जी एकदम नई Gmail ID बनाई है मैंने इससे लॉग इन करके इससे नए अकाउंट बनाके देख लेते हैं ताकि आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएं बहुत ज्यादा सिंपल है Google Ads अकाउंट बनाना बीच बीच में कभी कभी Google इसमें changes करता रहता है सो उससे आपको घबराने की ज़रुत नहीं है ठीक है आप देख सकते हो यह बिल्कुल ही नए अड़ अकाउंट है इसको next करते है मतलब एकदम नए Gmail ID है अब फिर से हम Google पर जाके अकाउंट बनाते हैं और यह पूछ रहा है यू डॉन्ट हाव एनी गूगल एड अकाउंट वूड यू लाइक टो क्रिएट वन तो न्यू गूगल एड्स अकाउंट और यहां भी ऑप्शन आगया वाट्स यो मेन अडवर्टाइजिंग ओल आप यह कर दो इसको क्लिक करना है आपको एक्सपीरियंस्ट विद गूगल एड्स ठीक है आपको क्या करना है एक्सपीरियंस्ट विद गूगल एड्स आप इसको क्लिक कर दो और यह कह रहा है यहां पर आपको यह क्लिक करना है create an account without a campaign ठीक है create an account without a campaign और आप यहां पर अपनी details देख लो एकदम सही है तो इसे कर दो submit और यहां पर आपको क्लिक करना है explore your account बहुत है simple है ठीक है बहुत है simple है हमने यह देख सकते हो आप कितने easy steps में Google Ads account बना लिया इससे पहले जो मैंने account बनाये था I believe उससे मैंने पहले logged in किया हुआ था इसलिए हमां पर सारी steps आई नहीं ठीक है तो आप यह देख सकते हो कितने simple easy steps में मैंने account बनाया और अगर आपको account बनाने में कोई भी problem आती है then आपको simple क्या करना है आपको हमारी website पर जाना है thinkandthrive.in और जैसे आप यहां पर आओगे आपको नीचे आप चैट option आएगा ठीक है एक चैट का बटन दिखेगा आप यहां से जाके अपना doubt हमसे share कर सकते हो Monday to Saturday आप doubts अपने बताओ और हम instantly morning 9.30 to 6 p.m. आप कभी भी doubt share कर सकते हो instantly आपको हमारा revert आजाएगा और आपकी problem तुरंट solve कर देंगे make sure कि जिस दिन public holiday हो उस दिन available नहीं होगी चैट बाकि दिन आप हमसे 9.30 to 6 p.m. कभी भी बात कर सकते हो और अपनी problem solve कर सकते हो ठीक है तो आपने देखा कितना simple थ Google Ads account बनाना ठीक है तो यह छोटा सा था lesson number two कल मिलेंगे एक नए lesson के साथ thank you so much कि